करने का सबसे बेड़ा तरिका है कि गिबन नंबर को रेशनल नंबर के फॉर्म में लेगो फिर बात में बता दो कि यह रेशनल ना होकर हमारा हमारा contradiction था वो गलत है हमने जो माने थे सब्सक्राइब करता है वो उसका खतम हो जाता है इसे लिए एक रेशनल नंबर को अगर आपको रेशनल नंबर को रेशनल मांदा सबसे पहले और रेशनल मांदा में तो क्या हो जाएगा था थी प्लस तू रूट तू इस इपलस तू कि दीको हों अब देखोजनल निखें आप विरशनल मंगे यहां गया 3D और यहां पर आगया 3D, इसका मतलब कि अगर यह 2 मृटिप्राइम इधर गया तो कि इसमोर आएगा, डिवाइदे, तो बोलो कि रूट 5 is equal to a minus 3D upon me 2D, अब देहां कराएं आपको, कि यह जो फॉर्म है, यह rational number का पॉर्म है, किसका पॉर्म है, rational number का पॉर्म है, ह रूट 5 is a rational number, अब यहां गया, रूट 5 is a rational number, लेकिन अब आपको तो क्या पता है, कि रूट 5 is a rational number, अब आप बोलोगे, कि बट, रूट 5 is a rational number, so, और supposition है, हमने जो माने तो उपर में, हमने जो माने थे कि इतना एक rational number है, वो अपर separation contradicts, contradicts, the solution, so that, 3 plus 2 root 5 is a rational number, इसी लिए 3 plus 2 root 5 is a rational number, that is why, कि यह रहे, बस इतना सा इसका solution था, और आपको सबसे बढ़िए rational number है, मानना था, फिर आपको बात में लाट नसको बताना थे कि, यह rational number है, लेकि जब कि root 5 जो है, वो एक rational number है, तो हमने आपर सीघा, बहुत देख्या, कि, but, root 5 is a rational number, so, our supposition contradicts, the solution, so that, 3 plus 2 root 5 is a rational number, clear है, बस एकना सा solution था, और यह 100 आपको कामा आएगा, और 100 के लिए important solution, clear है, तो मिलते हैं, next video है, झाल मिलते हुए थार सभिया नसे वाएग प झाल